नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका स्टेडी फॉर सीविल सब्सेंगे यूटूब चैनल में आपने साथ है तो भी यह वाला टेलिग्राम करना बहुत ज़्यादा जुरूर है सारे नोटिपिटेशन सारे अप्डेट सारे मोस्ट इपोटन पिक्स सारा रिवीजन सब कुछ या पर बताया जाता है इस प्री जो इनिषएट्व की PDF आपको सिर्प एइड गुप में मिल सकती है हमारा पिदबू इंषिव के साथ सथ वीदियो प्री थे फ्री है रेकिन साल साथ मोफर हमारे प्री ते है प्री रहेंगे मिलेगा निई जाल काया दिKY भीन लेगा इस वीडियो में हम डिस्कास करने वाले हैं BPSC में प्रिविए सियर क्वेशन को जो 63rd BPSC का GS1 पेपर आज हम डिस्कास करेंगे और इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप Study for Civil Services से कोई भी कोर्स की जानकारी प्राप्ट करना चाहते हैं तो इन गिवन नंबर्स पर कॉंटाक्ट कर सकते हैं हमारे यहां UPSC, BPSC, UPPSC, UPSC, EPFO इन सभी से related test series और complete study material दोनों ही चीज़ें available हैं इन गिवन नंबर्स पर कॉंटाक्ट करकर आप सभी जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं और साथ ही आप Telegram चानल से भी हमारे जुड़ सकते हैं Study for Civil Services के नाम से यह Telegram चानल है तो आईए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडि इसी में तो कुछ questions ऐसे हैं जो कई बार repeat देखे गए हैं repeat हुए हैं उनको आप काफी इच्छे से prepare कर लीजेगा तो यह पतना कलाम painting style है यह Indian painting style है और यह exist कहां करती थी बिहार में 18th और 19th century में और यह दुनिया की पहली स्वतंत्र शैली थी जो विशेश रूप से आम life से डील करती है यह painting ठीक है इसमें washerman और fishers fish sellers carpenters जो bangle sellers थे इन सब के related जीवन शैली थी उसको represent करती है यह painting तो अपने आप में काफी different है और यह वर्ड की ऐसी पहली painting है school of painting है जो डील करता है एक आम व्यक्ति की जीवन से ठीक है तो यह काफी important हो जाती है अपने आप में इसकी विशेशताएं क्या है वो देख लेते हैं विशेशताओं में पहला point क्या है यह मुगल painting और पाड़ी painting से प्रभावित थी उस time period पे थी तो obviously जो उस समय पर exist कर रही थी painting तो उसका इस पर प्रभाव देखा गया यह जीवित सा विवरण है इसमे life like representation दिखाया गया है और आम तोर पर इसकी जो प्रिष्टि भूमी थी या जो परिद्रिश है यह चित्रत नहीं किया जाते थे और pencil का उपयोग किये बिना brush से ही इसको सीधे चित्रत किया जाता था लगू चित्र प्राथ में चित्रत थे और यह काफी सरल थे तो इसके काफी easy से कुछ features है अग नर्स वीलस लाल हो गये जैराम दास हो गये की चन्त वह जुमक लाल नित्यनन लाल। टुन्री लाल शेव लाल। दी बहुत सारे नाम तरहिना याद कृत 11 याद करते हैं तो और न्सर करें सब्सक्रैसिति दो कर दिए तो सहीं रहता है इसके साथ ही जो painting होती थी के बारे में और point यह है कि फीचर्स थे इनके जो फिगर होते थे बनाई जाते थे उन tango कि है ऍशिक पॉइंटिध नोगे पॉइंटिथी थी उनकी ओनकी तो यह पतना कलम जो पेंटिंग है पतना कलाम पेंटिंग इसका मधुबनी पेंटिंग के साथ काफी जादा competition देखा गया है लेकिन सबसे दुखत बात यह है कि जिस प्रकार जो मधुबनी पेंटिंग है उनको बढ़ावा मिला वो वर्ड फेमस हो गई उस प्रकार इन पेंटिंग को उतना बढ़ावा नहीं मिला तो इस तरह को अगर आप पॉइंट इस तरह का लिख रहे हैं तो उसक करें नहीं आपको पता है संथाल विद्रो काफी बार प्रिलम्स एक्जाम में पूछा जाता है और इसका एयर क्या है देख लिजे एक बार ध्यान से 1855 और 56 तो बिहार में इसके हमें कारण और प्रणाम बताने हैं बिहार के संबंध में देख लेते हैं संथाल जो थे यह बिहार में बड़े पैवाने पर केंदरत आधिवासियों का एक सम्हू हूँ था ठीक है और इसके रीजन्स क्या थे संथाल जमीदारों और साहुकारों को सभी प्रकार के कर लगान देने के लिए बाध्य होते थे जो संथाल थे इनका बुरी तरीके से शोशर किया जाता थ ब्रिटिशर्स के द्वारा और साथ ही साहुकारों ने अत्यादिक ब्यासिन पर लगाया हुआ था और इन साहुकारों को दीकू यानि की शोशक के रूप में जाना जाता था उस समय पर और जो यूरोपी लोग थे वो संथाल जो महिलाएं थी उनके साथ काफी जादा अब बत्र विवार करते थे उनका अपरण या तक की हत्यां और उट्पीरन जैसे भी कारिक किये जाते थे ठीक है तो यह सारे रीजन्स थे सारे कौजस थे जिसकी वरे से संथाल विद्रो हुआ अब इसके क्या परिणाम यानि क्या रिजल्स देखे गए तो सरकार्त वारा संथ संथाल शेत्र को संथाल परगना खोशत कर दिया गया था संथाल परगना और संगट हो गया थे तो इसके मार्ध हमसे आदिवाची समूम था यह काफी सात ओश्यल्स हो गया था एक जुट होकर एक शक्ति थी बिडिश पावर थी उसके खिलाफ लड़ने लगे थे उसके बाद जो ग्राम प्रधान होता था उसको भी मानेता दी जाने लगी थी राइट साथ ही कहा गया है कि संथालों ने पूरे देश के किसानों को जमीनदारों और सहुकारों के उत्पीरन का विरोध करने के लिए एक संदेश दिया था ठीक है तो इनका विद्रो काफी इस प्रश्ट में गांधी जी के सामाजिक और सांस्क्रितिक विचारों के महत्व का वर्णन करना है तो यह गांधी जी से संबंदित सभी प्रश्ट होते हैं गांधी जी जो थे वह व्यक्ति को समाज का सबसे बहत्वपूर्ण एलेमेंट मानते थे इंडिवेश्वल को यह मानते थे कि कोई भी व्यक्ति बुरा नहीं होता है यदि उसका हृदय परिवर्तन किया जाए तो जो व्यक्ति गलत आधतों में पढ़ जाता है अपने एट्मोस्फिर के कारण या किनिया कारणों से तो हृदय परिवर्तन के माध्यम से उसके अंदर के अच्छाई को उभारा जा सकता है यह काफी important point रहा है और देख लेते हैं उसके बाद भारत में सामाजिक परिवर्तन जो था उनका तातकालिक लक्ष था और उन्होंने उसको प्राथ्मिक्ता भी दी थी गांडी जी द्वारम मानविय गरिमा और समानता को सामाजिक परिवर्तन का मोल माना गया है साथ इन्होंने के च्रस्टीशिप और सर्भोदे के दर्शन की भी वकालत ये ट्रस्टीशिप में क्या बात करते हैं कि जो आमीर लोह होते हैं वो एक ट्रस्ट के रूप में होते हैं और उनको साहता कनी चाहिए गरीब होapat bonito٠ और उसके बाद उनका मानना था कि महिलाओं की सामाजिक स्थिति को सुधारा चाहिए और बाल विवाज ऐसे जो खराब चीजें समाज में प्रश्रित थी उनका भीनों ने फिरोध किया इस प्रकार जो कांजी जी थे इनके सामाजिक और सांस्कृतिक विचार जो हैं ये कल्य सामाज के इस प्रश्रापना में मुहतुपूल रूप अदा करते हैं तो कल्यारकारी समाज याने की unefair society की इनकोंने pesos के बाहिए और इनके के सामाजिक और और आर्फिक विचार सामाजिक और सांस्कृतिक विचार उसी से संबन देते हैं चीक है साथ ही इस से एक और पॉइंट है अंटचिबिलिटी वाला जो गांधी जी ने जो दलत समाज था उसके लिए काफी प्रयास किये ताकि दलतों को समाज में इज़त प्राप्त हो सके और हरिजन गहां ठीक है और इसके साथ ही उन्होंने फैमिली के इंस्टिउशन पर भी फोक सकते हैं और इन्होंने कहा कि भाण प्रती मैं पर एक का यह सब एक है है तो इस तरह से और कुछ पॉइंट भी हम इसमें आठ कर सकते हैं और एंड में उन्हें एक वेलफेर सोसाइटी की इस्टाब्रिश करने की बात कही है फिर देखते हैं next question अब हमें बताने हैं causes और results of चंपारन सत्याग्रह इन बिहार तो चंपारन सत्याग्रह आपने बहुत बार पढ़ा होगा इसके क्या कारण रहे हैं और क्या परिणाव हैं यह पूछा गया है आपर तो चंपारन सत्याग्रह कौन से एयर में हुआ था सबसे और इसके कारण देख लेते हैं क्या क्या कौन कौन से points होंगे उसमें तो कारण में भू राजस्व में व्रद्धी की गई थी जो land revenue था वो क्रीज हो गया था और किसानों से क्या कहा गया था कि तिन कठिया प्रणाली के तहट जो उनकी जमीन थी उसके 3 by 28 पार्ट में उनको नी लुगाना था यानि कि उनको इंडिगों की खेती करने थी किसानों को बहुत ही कम मस्दूरी दी जा रही थी और किसानों को यूरोपी बागार मालिकों के हाथों से बुरी तरह से exploit होना परता था वो काफी पीड़त थे उनके हाथों से जिसके चकर में ये चमपारन सत्याग्रे चलाया गया था फिर हम देखते हैं रिजल्ट क्या हुआ था इस सत्याग्रह का सत्याग्रह के परिणाम सुरू चमपारंद कृष्य अधिनियम को लागू किया गया था ठीक है और करका जो एक बटे चोथा हिस्सा था वो समाप्त कर दिया गया था और पच्चिस परसेंट कर जो था वो वापस करने की सिफारिश की गई थी और राजी इंद्र प्रसाद ब्रच किशोरी प्रसाद जेबी क्रपलाने अरुग्रह नारायन इन नेताओं का ये काफी बड़े नेता थे इनका उध्य इसी समय पर हुआ था चमपारंद सत्याग्रह के समय आगे हम देखते हैं भारती राश्री आंदोलन में महा युग देखने को मलता है जिसमें गांधी जी ने लीड किया जिसको और जो कॉंग्रेस में एक्स्रेमिस्ट्स और मॉडरीट्स की जो लडाई थी जो इनके बीच भेदभाव थे जो डिफरेंसिस थे बेसिकली वो समाप्त हो गए थे और इंडियन नाशनल कॉंग्रेस में गांधी जी आ चुके थे इस समय तक और एक नया युग हमें एक नया एरा प्रारम्भ होता है इस समय से हमारे इंडियन नाशनल मूफ्मेंट का इस तरह से कुछ पॉइंट्स हम कंक्लूड कर सकते हैं अगला क्वेशन है 1857-1947 तक बिहार में जो पश्चमी शिक्षा है इसके विकास पर हमको चर्चा करना है तो बिहार के संदर में हमें क्वेशन में पूछा गया है तो सबसे पहले तो बिहार में पश्चमी शिक्षा जो है वो लौड विलियम बेंटिंग के समय पर शुरू तो भी funds होंगे वो English education पर ही खर्च किये रहेंगे इससे पहले Englishist और Orientalist की जो controversy रही है शिक्षा से related वो भी है लेकिन वो हम यहां पर discuss नहीं करेंगे पहली बात तो question में हमसे 1857-1947 पूछा गया है तो question की मांग क्या है यह हमें ध्यान होना चाहिए और बिहार के संदर में ह तो में बिहार के काफी examples भी देने होगे यहां पर यह आपको पता होगा और गर नहीं पता है तो हम यहां पर discuss नहीं कर रहे हैं उस तो में पर मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूं इस जो यह debate था इसमें यह confusion था यह contradiction था कि इंडिया में English language से पढ़ाया जाए कि जो कि इंडियन जो संस्कृती रही है उन सब चीजों से संबंधित पढ़ाई कराई जाए तो इस चीजों पर काफी जादा discussion हुआ था जिसका निशकर्श यह हुआ था कि 1835 में फाइनली English medium में Western education दीट जाने का निश्चे किया गया था तो फिलाल हम अपने question की तरफ वापस आ इन जगहों पर स्थापित हुआ था तो यह examples काफी important हो जाते हैं जगहों के नाम important हो जाते हैं क्योंकि यह दिखाते हैं कि बिहार में कहां कहां पर कैसे कैसे शिक्षा प्राणम हुई ठीक है पस्चिमी शिक्षा और 1863 में हम देखते हैं कि देव घर मोतिहारी हजारी बाग इन जिलों में स्कूल खोले गए थे जनवरी 1863 में पतना कॉलेज की स्थापना की गई थी और 1925 में पतना मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई थी क्रशी से सबमंधित अनुसंधान और प्रयोगों के लिए क्रशी अनुसंधान केंद्र और प्रयोग फर्म 1902 में स्थाप ताल स्थापत किया गया था देखिए इस सारे से points हैं और यह काफी facts है important अगर आप से पस्चिमी शिक्षा के बारे में बूचा जाता है तो आपको कुछ points बताने होंगे इस प्रकार के ताकि examiner को लग सकी कि आपको पता है वड़ा आप किस तरह से बताएंगे किस तरह से उस स पस्चिमी शिक्षा का विकास भारत में हुआ था तो वह बेसिकली अंग्रेजों ने अपनी सुविधा के लिए किया था और उसके मार्थ्यम से वह ऐसा चाहते थे यह जो नीचे की post होती है उस समय के departments में वह अंग्रेजों की जगा है जो हिंदुस्तानी थे उनके द्वा था उनके अपने लिए था और इसी का परिणाम था कि हम देखते हैं इंडिपेंडेंडेंस के टाइम पर इंडिया की जो लिट्रसी रेट था वो सिर्फ सोला प्रतिशत था सिर्फ सोला परस्टेंट आप समझ सकते हैं तो इस तरह का डेटा अगर आप मैंशन करते हैं तो उस पर प्रकाश टालें और भारत के हितों और शिकायतों से संबंदित मुद्धों पर भी हमको इसमें चर्चा करने हैं तो देखें काट्वांडू शिकर समेलें उस समय पर रेलेवेंट का आज नहीं है तो देख लेते हैं बिंस्टिक का फुल फॉर्म क्या है सबसे पहले सामिल होते हैं कौन कौन से कंट्रीज है इसमें तो इंडिया को लेकर सब्से पहले कोर भी हैसा हो और से कर आप लर्न करेंगे तो चीज़ें आसान रहते हैं इंडिया हो गया नेपाल भूटन उसके बार पांगलादेश यहां पर आगया मैंनमार यहां पर आगया श्री लंका और थाइलेंड इस तरह से हमारे हो गए हैं साथ देश चीक है तो थोड़ा साम को इंट्रोडक्शन म उसके परिनाम स्वरूफी स्थापित किया गया था काटमांडू शिकर सम्मेलन के बारे में हम नहीं रिसकस करेंगे लेकिन इसके जो हित हैं और जो शिकायत हैं उनके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देती हूं बिम्स्टिक जो है काफी इंपॉर्टन है ना जिसकी वज़े से सार की कोई भी समिट भी नहीं हो पाई है तो हम देखते हैं कि इंडिया ने बिम्स्टिक को काफी इंपॉर्टन प्रधान की है जब हमारे जो प्रधान मंतरी हैं उन्होंने अपना सेकेंड टर्म में ओथ ले थी तो उस समय पर इन्होंने को एक तरह से सार के alternative के रूप में देखा जा रहा है ठीक है और इससे इंडिया को क्या help होगी इंडिया अपने जो neighborhood first है policy उसको भी बढ़ावा दे सकता है और यह South East Asia से connected है वेम्स्टिक तो इसके माध्यम से Act East जो इंडिया की policy रही है उसको भी बढ़ावा मिल सकता है और स साथ ही economic development को भी बढ़ावा मिल सकता है और चाइना को भी counter कर सकता है इसके माध्यम से भारत लेकिन इसके संबन्द में काफी सारे challenges भी देखने को मिल रहे हैं हमें सबसे बड़ा challenge यह है कि इंडिया और यह जो संगठन है इसकी जो summits हुई है वो 1997 से लेकर अब तक सिर्फ म important organization है तो उसकी summits होती रहनी चाहिए तभी उसका उसकी importance बनी रहती है और दूसर जो एक और important point है वो जो member states के relations है recently हमने देखा है नेपाल और इंडिया के बीच में जो relations है वो काफी खराब हो गये है ठीक है और जो bilateral relations है basically और इसके साथ ही जो FTA होता है यानि की free trade agreement उसकी बा द्वारा इसकी members के बीच में लेकिन उसके संबंद में कोई भी conclusion अभी तक नहीं निकाला गया है तो यह सारी कुछ इसकी उससे संबंधित शिकायते और हित जो हो सकते हैं इंडिया के वो मैंने यहां पर discuss कर लिए है नेक्स तेख लेते हैं कुछ current affairs related प्रश्ण है वो लिख चीन भारत बांगलादेश की क्या भूमिका रही है सब पताना है साथ ही रोहिंग्या शर्णार्थियों के संबंध में मानव अधिकारों के उनलंगन पर भी हमको प्रकार श्रालना है उसके बाद 2 प्लस 2 संबंध यह काफी important राय है और prelims में भी बूचा गया है 2 प्लस 2 क् defense minister और foreign minister जो होते हैं किसी country के दोनों countries के बीच में इन दोनों जो meisters होते हैं इनके बीच में बारता होती है भारत और इरान के द्वीपक्शी संबंधों के संदर में भारत और अमेरिका के बीच 2 प्लस 2 जो संबंध है उसको पस्पष्ट करना है तो यहाँ पर एक important question यह बन तो यह हैं इंडिया के साथ करने वाले कंट्रीज जो हैं वो हैं USA, जैपान और आस्ट्रेलिया थी तो यह मेली यह तीन कंट्रीज हैं इंडिया 2-2 डायलोग कंड़क्ट करता हैं इसके पारे में हमें बताना था है यहाँ पर कि जो इरान से संबंद्ध बाइलेटरल रिलेश इसके बारे में हम क्या चानते हैं ये पूछा गया है इसके पीछे के राज़ीतेक कारणों पर हमको प्रकास डालना है और इस मुद्धे के अंतराश्री प्रभावों पर चरचा करनी है अंतराश्री आतंकवाद को स्पष्ट करें और अंतराश्री समुधा 누 зай. आज किस तर जो terrorism है उसको हम थोड़ा सा define करें ठीक है बताएं कि वो क्या होता है वो terror create करता है masses में ठीक है और इसका political, religious कुछ भी aim हो सकता है इसका उसके बात में थोड़ा जो terrorism से related जो भी organizations रहे हैं जैसे al-qaeda हो गया, boco haram हो गया, ISIS हो गया, इनके examples दीचे यह का existence में है बस थोड़ा दो जो इंडिया में देखने को मिलता है पाकिस्तान के द्वारा जो कश्मीर में करवाया जाता है ठीक है एक दूसरा होगे एक religious terrorism किसी basically religion को बढ़ावा देने की बात करते हैं या वो religion से संबंधित होता है दूसरा एक होगे criminal terrorism ठीक है तो इस तरह से इनके बारे में हम थोड़ा थोड़ा उसके बाद UNO की जहां पर बात आती है तो यहां पर UNO पूछा गया है UNO का क्या योगदान रहा है तो 2006 में हम देखे हैं तो UNO ने क्या किया था UNO ने General Assembly में Global Counter-Terrorism Strategy को अपनाया था जो बेसिकली इस अंतराश्य आतंकवाद से लड़ने के लिए लाई गई थी तो इस तरह से कुछ पॉइंट से कर हम conclude कर सकते हैं कि क्या challenges है और उसके बाद क्या present situation है तो इसके साथ हमारा यह complete हुआ थांक यू सो मच हम मिलते हैं नेक्स लेसिन में